हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल teaching wallah पर, जहां पर हम लोग उपस्थित हुए हैं। जैसा कि बहुत सारे बच्चों के डाउट आ रहे थे कि भाई आखिर जो ये बिहार में नई शिक्षक भर्ती या कह सकते हैं जो सत्तर हजार तक के पद आने वाले हैं, इनकी तैयारी कहाँ से करें और कैसे करें, ये डाउट आप सभी के आ रहे थे। तो इसी का ही आखिर क्या करें, क्या मतलब तैयारी कैसे करें, पढ़ाई कैसे करें, इससे रिलेटेड हम आपके बीच में आज जुड़े हुए हैं। तो उम्मीद है सारे के सारे आपके जो मन के डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे और आप अपनी तैयारी को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करोगे और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। तो आपको बता देते हैं सबसे पहली बात की कहाँ से करें, कैसे करने के से पहले हमें अपना सिलेबस पता होना चाहिए कि आखिर हमारा जो ये पेपर है, जैसा कि आप सभी बच्चे जानते हो कि एग्जाम कौन-कौन से होने वाले हैं। एग्जाम इसमें होने वाले सिक्स टू एट का, ठीक है, प्राइमरी लेवल का एग्जाम आपका हो चुका है, आपका एग्जाम होने वाला है सिक्स टू एट, इसके अलावा नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ के लिए ये तीन एग्जाम होने वाले हैं। अब आप सबसे पहले आप अपनी एलिजिबिलिटी को देख लीजिएगा कि क्या हम इन पे अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं। बेसिकली आप जानते हो कि CTET paper two, CTET paper two, साथ ही साथ जो आपका या बिहार में जो पेपर टू होता है, बिहार टेट की बात करते हैं, बिहार टेट का जो पेपर टू होता है वो, और साथ ही साथ अभी हाल फिलहाल में जो एसटेट का एग्जाम हुआ था, ये अगर आप क्वालिफाई हो तब आप इन एग्जाम को दे सकते हो। ये बात तो आप जानते हो अच्छे तरीके से, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कि लेवल क्या रहने वाला है, आखिर हम इनकी तैयारी कैसे करें। तो सबसे पहले सिक्स टू एट एग्जाम के बारे में बात करेंगे। तो जैसा अभी अभी कुछ दिनों पहले ही आपका प्राइमरी लेवल का एग्जाम और आपका नाइन टेंथ का एग्जाम हो चुका है, तो उसका कुछ पैटर्न इस तरीके से था कि दो पार्ट में आपका एग्जाम हो रहा था। पहले पार्ट में आपका लैंग्वेज आ रहा था, लैंग्वेज यानी कि दो लैंग्वेज, मतलब जिसमें इंग्लिश बिल्कुल मस्ट थी। सेकंड लैंग्वेज में आप हिंदी के अलावा और भी सारी लैंग्वेज थी, उसमें से कोई भी आप ले सकते हो। तो इंग्लिश इसमें आपका 25 क्वेश्चन आ रहे थे, साथ ही साथ हिंदी के आपके 75 क्वेश्चन आ रहे थे। लेकिन ये क्वालिफाइंग एग्जाम था, मतलब आपकी कॉपी सेकंड वाली तब तक नहीं चेक होगी जब तक आप इस फर्स्ट पेपर को क्लियर नहीं कर लेते हो। क्लियर करने के लिए आपको 30% मार्क्स चाहिए होंगे, 30% पासिंग मार्क्स चाहिए थे। तो ये चीज आपको क्लियर रखनी है अपने दिमाग में कि जब तक हमारा फर्स्ट पेपर यानी लैंग्वेज इंग्लिश हो या हिंदी हो, बेसिकली बच्चों ने क्या किया था पिछली बार, क्योंकि ये पूरा का पूरा 100 नंबर, 100 नंबर में 30 नंबर लाना, जिसका इंग्लिश अच्छा था उसने इंग्लिश पे, जिसका हिंदी अच्छा था उसने हिंदी पर, इस तरीके से मतलब एक ही पर भी या दोनों मिला करके भी उसने फोकस किया था।
अच्छे नंबर उन्होंने स्कोर किए हैं, अच्छे नंबर से पास हो गए हैं। तो तीस नंबर लाना कहीं ना कहीं आसान है, लेकिन आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते हो कि हाँ हमने पढ़ा ही नहीं कुछ भी, इतनी हिंदी तो आती है, इतनी इंग्लिश तो आती है, ऐसा नहीं करना है। आपको प्रॉपर क्लासेस यहाँ पर यूट्यूब चैनल पर भी दी जाती है, उसको ज्वाइन करना है, साथ ही साथ और कहाँ से तैयारी करें वो हम आपको बताते हैं। अब बात करेंगे पार्ट टू की। पार्ट टू में भी दो सेक्शन रहेंगे, जिसमें कि पहला पार्ट आपका 80 नंबर का होगा और दूसरा पार्ट आपका 40 नंबर का होगा, जिसमें कि 80 नंबर आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक, यानी अगर हम बात कर रहे हैं सिक्स टू एट की, तो इसमें जो है आपका साइंस और मैथ्स, ठीक है, इसमें आपका क्या आने रहने वाला है, साइंस और मैथ्स रहने वाला है, जैसा कि पेपर टू में होता है, ठीक है, जैसा कि पेपर टू में यूजुअली होता है। और साथ ही साथ 40 नंबर का आपका जीएस आने वाला है। जीएस सेक्शन में आप सभी लोगों ने पिछली बारी देखा कि भाई इसमें आपका बिहार जीके भी था, ठीक है, इसमें आपका बिहार जीके भी ऐड था, साथ ही साथ इसमें जनरल साइंस भी ऐड थी, जनरल साइंस थी, इसमें आपका ईवीएस सब्जेक्ट भी था, इसमें आपका ज्योग्राफी भी थी, इसमें आपका भारतीय इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसके अलावा और भी सारी चीजें थी, साथ ही साथ इसमें करंट अफेयर्स थी, बहुत सारी चीजें थी, ठीक है। तो कुल मिलाकर के ये आपका पैटर्न है। अब इसको तैयार किस तरीके से करना है और चीजें इतनी सारी हैं, उनमें से सिलेक्टिव स्टडी आपको करनी है, तब जाकर के आपको सफलता मिल पाएगी। तो आपको बताते हैं अभी, सबसे पहले तो एक की पॉइंट है इसके लिए, किसी भी एग्जाम के लिए की पॉइंट होता है कि आप सेल्फ स्टडी करो, ठीक है, सेल्फ स्टडी, या फिर अगर आप किसी भी कोचिंग, किसी भी थर्ड पर्सन या किसी भी थर्ड चीज से अगर आप हेल्प भी लेते हो, जैसे आप यूट्यूब सेशन हो गए, या आपने किसी का कोर्स ज्वाइन कर लिया, या आप कहीं अपने ऑफलाइन सेंटर में ज्वाइन कर रहे हो, जो भी करते हो, इन सब के अलावा, मतलब ऐसा नहीं कि आप कोचिंग में तीन चार घंटे पढ़ रहे हो, तुम सोच रहे हो हम चार घंटे डेली पढ़ाई कर रहे हैं, उसको छोड़ करके आपको सेल्फ स्टडी जरूर करनी है। मतलब उतना पढ़ने के बाद आपको कम से कम दो से तीन घंटे मिनिमम, जिसको कहते हैं मिनिमम, आपको अपना रिवीजन के लिए कि जो भी डेली हमको पढ़ाया जा रहा है उसके रिवीजन के लिए हमको इतना टाइम तो अपना निकालना ही निकालना है। तो ये वाला पॉइंट आप ध्यान रखेंगे सबसे। तो फिर अब हम क्या करने वाले हैं, लैंग्वेज पर ध्यान दे देना। डेली आप क्या करिएगा, डेली आप एक पेपर को, ठीक है, या क्वेश्चन पेपर या बहुत सारी बुकलेट, या फिर हम आपको बताते हैं अभी और भी चीजें, तो कहाँ से क्वेश्चन मिल जाएंगे आप उनको पढ़ सकते हो। साथ ही साथ जीएस आप जानते हो कितना वास्ट है, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। करंट अफेयर्स डेली बेसिस पर अभी से आप देखते रहो। जीएस के जो भी क्वेश्चन, जो भी टॉपिक, एक प्रैक्टिस पेपर तो आप लगाते ही रहो साथ ही साथ जीएस के लिए। सब्जेक्ट स्पेसिफिक में मैथ्स हो चाहे साइंस हो, इनका, इनके लिए अच्छा सिक्स टू एट की बात कर रहे हैं, क्या करना है आपको सिक्स टू एट के लिए क्लास सिक्स से लेकर के टेंथ क्लास तक की, इसके अलावा कुछ पोर्शन इलेवन ट्वेल्थ का भी ले सकते हो, कुछ पोर्शन, ये तो बिल्कुल मस्ट है। इतनी, इतनी आपको जो है आप एनसीईआरटी, इतना जो है आप एनसीईआरटी को पूरी तरीके से कवर कर लो, या बिहार में जो एससीईआरटी लगभग सेम ही होती है दोनों, आप इनको जो है कवर कर सकते हो, इससे आप अपनी तैयारी कर सकते हो। आपको जो पढ़ाया जाए उसके अलावा एक बार बुक रीडिंग आप सभी लोग जरूर करके जाइएगा। इसके बाद बात कर लेते हैं एग्जाम नाइन्थ और टेंथ की, ठीक है। अच्छा, सब्जेक्ट स्पेसिफिक में जरूरी नहीं कि आपका सिर्फ मैथ साइंस ही होगा, ठीक है। सब्जेक्ट स्पेसिफिक में जरूरी नहीं कि सिर्फ मैथ साइंस होगा। अगर आप एसएसटी वाले बच्चे हो तो आप एसएसटी अपना दे देना, अगर आपका दूसरा कोई सब्जेक्ट है तो उससे आप दे सकते हो। अब हम बात करेंगे यहाँ पर किसके बारे में, नाइन टेंथ वाले एग्जाम के बारे में। तो इसमें भी लैंग्वेज वाला सेक्शन, लैंग्वेज वाला सेक्शन सेम होता है, ठीक है, जिसमें कि आपको थर्टी परसेंट पासिंग मार्क्स लेकर के आने ही आने, ठीक है, पासिंग मार्क्स लेकर के आने ही आने। बात करेंगे सेकंड पेपर की, पेपर टू के बारे में बात करेंगे, पेपर टू के बारे में बात करेंगे, जिसमें फर्स्ट पार्ट जो है आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक, जो कि आपका अस्सी नंबर का आने वाला है। अब इसमें आपका पूरा का पूरा साइंस हो गया, मैथ्स अलग हो गया, एसएसटी अलग हो गई, ठीक है, बाकी जो भी सब्जेक्ट होते हैं वो अलग अलग सब्जेक्ट स्पेसिफिक प्रॉपर ऐसे आएंगे। और इसमें भी आपका सेकंड पेपर में आपका जीएस वाला सेक्शन जो कि चालीस नंबर का ये भी आएगा, मतलब ये तो मस्ट है बिल्कुल, ठीक है। साथ ही साथ इलेवन ट्वेल्थ की, अच्छा इनका लेवल क्या रहेगा पढ़ने का, तो आपको बच्चे बता देते हैं, इसको आप लोग eleven twelfth, eleven twelfth plus graduation, ठीक है, इलेवन ट्वेल्थ प्लस ग्रेजुएशन, इतना लेवल आपको करके जाना है नाइन टेंथ के लिए, क्योंकि अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर देखा होगा तो आपने देखा होगा लेवल यही है, बिल्कुल भी लेवल कम नहीं है, लेवल यही है, ये आपको करके जाना है। और इलेवन ट्वेल्थ की बात करते हैं, इलेवन ट्वेल्थ की बात करते हैं तो ये एक तरीके से पीजीटी लेवल हो जाता है आपका, टीजीटी पीजीटी लेवल के एग्जाम है आपके। तो क्या होता है कि आपको कहीं ना कहीं लैंग्वेज वाला सेक्शन इसमें भी सेम होता है, ठीक है, लैंग्वेज वाला सेक्शन सेम होता है, उतना तो आपको करना ही करना है। पेपर टू में अब इसमें भी क्या हो जाता है, इस पेपर की जैसे साइंस ही पढ़ते हो अभी तक की पूरी साइंस, अब इसमें क्या है, physics special, chemistry special, bio special, bio में भी बॉटनी स्पेशल, जूलॉजी स्पेशल, एसएसटी में हिस्ट्री, ज्योग्राफी, अलग अलग सब्जेक्ट। तो समझ रहे हो कितना ज्यादा डीप में पढ़ना है आपको कि वहीं पर आप एक सब्जेक्ट बीच में, मतलब तीन मिला करके एक सब्जेक्ट बन रहा था, यहाँ एक चीज को ही मिला करके पूरा सब्जेक्ट बन रहा है। तो कहीं ना कहीं आपको इसमें जो है graduation level, post graduation level, क्योंकि अगर आप इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों को पढ़ा रहे हो तो आपको ये लेवल आपका होना चाहिए, तब जा करके आप इन बच्चों को पढ़ा सकते हो। तो ये लेवल आपको करना है इलेवन ट्वेल्थ के लिए। अगर आप पेपर देखते हो, बिल्कुल भी ऐसा पेपर देख करके नहीं लग रहा है कि ऐसे ही मतलब बच्चों को के जो है कि चलो ठीक है दे देते, इलेवन ट्वेल्थ का ही है तो इलेवन ट्वेल्थ का तो कम से कम दे ही देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इलेवन ट्वेल्थ तो मस्ट ही है, ये तो पढ़ना ही पढ़ना है। ग्रेजुएशन और पीजी लेवल तक का आपको पेपर देखने को मिलेगा। अस्सी नंबर का इसमें भी पेपर आपका आ जाएगा, चालीस नंबर में आपका जीएस आ जाएगा, ठीक है। चालीस नंबर में आपका क्या आ जाता है, जीएस आ जाता है, जो कि कॉमन पेपर है और ये आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक है। बाकी अभी आपका नोटिफिकेशन वगैरह आएगा, जो भी चीजें आएंगी वो अगर थोड़ा बहुत अपडेट होता है वो भी आपको बताया जाएगा, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में एग्जाम हुआ है उसी से रिलेटेड फिर से एग्जाम होने जा रहे हैं, तो इस तरीके से आपको तैयारी अपनी करनी है। तो ये चीजें आपकी क्लियर हो गई। क्या क्या चीजें करनी है, एक पूरा पेज बना लेना है, एक पूरा पेज कि भाई डेली हमको लैंग्वेज का, एक डेली हमको लैंग्वेज के लिए कम से कम बीस से तीस क्वेश्चन तो बनाने ही बनाने हैं। बीस से तीस क्वेश्चन हमको बनाने ही बनाने, या कोई भी एक टॉपिक पकड़ लिया, हिंदी में वैसे मान लिया क्रिया पकड़ लिए या अलंकार पकड़ लिए या फिर समास पकड़ लिए, तो उसके बीस तीस क्वेश्चन लगा लिए, आराम से हो गया, ठीक है। अब हम बात करेंगे जीएस सेक्शन के लिए क्या करें। जीएस सेक्शन बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, तो कभी हमने भाई इसमें ईवीएस भी है, इसमें जनरल साइंस भी है, ठीक है, इसमें आपका ज्योग्राफी भी है, इसमें आपका करंट अफेयर्स भी है, इसमें आपका बिहार जीके भी है, ठीक है, इसमें आपका हिस्ट्री भी है, इसमें आपका इंडियन नेशनल कांग्रेस भी है। इतने सारी चीजें मिल करके आपको जीएस में चालीस नंबर दिलवाएंगी, तो बहुत बड़ा स्कोर आप यहाँ से कर सकते हो। तो डेली एक पेपर, करंट अफेयर्स तो पढ़ते ही रहो डेली, ठीक है, साथ ही साथ जो मैगजीन वगैरह आ जाती हैं आप उनसे भी करंट अफेयर्स को कवर कर सकते हो। सेल्फ स्टडी बहुत मस्ट है, ठीक है। साथ ही साथ अब हम बात करते हैं अपने सब्जेक्ट स्पेसिफिक की, ठीक है। सब्जेक्ट स्पेसिफिक के लिए क्या करनी है आपको, सबसे मान लेते हैं, देखो हम साइंस के टीचर हैं तो हम आपको साइंस का ही बहुत ही अच्छे से बता सकते हैं, बाकी हम आपको एसएसटी वगैरह का भी मतलब एक ओवरव्यू दे सकते हैं। साइंस के लिए जैसे कि बात कर रहे हैं, मान लेते हैं सिक्स टू एट के लिए हम बात कर लेते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिक्स से लेकर के टेंथ क्लास तक की अपनी मतलब कम से कम भाई हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो सोर्सेस तो इकट्ठा कर लेना, वो सोर्सेज हमारे पास होंगे तभी तो हम पढ़ सकते हैं। सिक्स से लेकर के टेंथ तक की इलेवन ट्वेल्थ भी ले आए, मतलब ले लिया हमने किताबें, ठीक है। आप उनको रीड करना स्टार्ट कर दो। अब भाई चीजें इतनी ज्यादा होती हैं, तुम्हारे दिमाग में ये भी क्वेश्चन आता है पता नहीं सही डायरेक्शन में हम पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, क्या हम चीजें कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। उसके लिए आप बहुत सारे यूट्यूब पर सेशन भी हम लोग करवाते हैं, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीजें इस तरीके से प्रॉपर आपको की पॉइंट्स बना करके कि हमको पहले पूरा एक महीने का, ठीक है, एक महीने का पूरा का पूरा प्लानर बना लो। एक महीने में, एक हफ्ते में चार हफ्ते होते हैं बेसिकली, चार हफ्ते का इस हफ्ते ये वाला टॉपिक खत्म हो जाएगा, इस हफ्ते में ये वाला, तो इस तरीके से अगर आप बनाते रहोगे ना, फिर एक दिन संडे वाला रिवीजन के लिए अपना दे दिया, इस तरीके से आप अपनी जो है चीज़ों को अच्छे से कवर कर सकते हो। लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनके बेसिक नहीं क्लियर, ये सब सारी चीज़ें वो बच्चे अच्छे से कर सकते हैं जो अपना इलेवन ट्वेल्थ तक की बहुत अच्छे से अपना स्कूल टाइम जो है पढ़ करके आए हैं, है ना। भाई जब चीज़ें आती रहती हैं तो रिवीजन करने में मजा आता है, तब हमको बुक पढ़ने में भी समझ में आता है। लेकिन जो बच्चे जिनको समझ में ही नहीं आ रहा, पढ़ तो रहे हैं लेकिन बुक ही नहीं क्लियर हो रही क्योंकि अपने स्कूल टाइम बहुत अच्छे से नहीं किया है, तो और या फिर बहुत लंबा गैप हो गया है तो हम भूल गए हैं, तो ऐसे बच्चे क्या कर सकते हैं, ऐसे बच्चे हम सभी लोग, हमारी पूरी teaching wallah की टीम जो है आपकी तैयारी करवा रही है, आपकी पूरी teaching wallah की टीम आपकी तैयारी करवा रही है, ठीक है। जिसमें कि आपको क्या करना है, pw लॉगिन करना है या अपने फ़ोन से ही फिजिक्स वाला जो है ऐप डाउनलोड कर लेना है, उसे अपने नंबर पर जा करके लॉगिन कर लेना है, ठीक है। फिर आप बैचेस सेक्शन में जा करके, बैचेस सेक्शन में जा करके जैसे ही ये नियुक्ति बैच है हमारे, ठीक है, नियुक्ति बैच जैसे ही सर्च करते हो, जैसे ही नियुक्ति बैच सर्च करते हो आप सभी लोग देख सकते हो, बस आपकी तैयारी को ही अच्छे करवाने के लिए आप देख रहे हो सबसे पहला बैच हमारा एसएसटी नाइन टेंथ के लिए, ठीक है। नाइन टेंथ वाले जितने बच्चे एसएसटी के लिए तैयारी करना चाहते हैं विद जनरल स्टडीज बैच, मतलब आपको इसमें जीएस भी मिलेगा, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। वो बच्चे जो कि सोशल साइंस सिक्स टू एट करना चाहते हो, ठीक है, सिक्स टू एट करना चाहते हो कंप्लीट बैच जिसमें जीएस वगैरह भी रहेगी, तो सोशल साइंस का सिक्स टू एट बैच ये ज्वाइन कर सकते हो। जो बच्चे सिर्फ मैथ्स करना चाहते हो, ठीक है, मैथ्स नाइन टेंथ की मैथ्स करना चाहते हो, साथ ही साथ जनरल स्टडीज करना चाहते हो, तो आप मैथ्स कर सकते हो, मैथ्स की भी क्लासेस आपको मिलने मतलब मिल रही हैं। साथ ही साथ जो बच्चे हिंदी का सब्जेक्ट, हिंदी सब्जेक्ट नाइन टेंथ के लिए कवर करना चाहते हो, वो बच्चे आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। मतलब हिंदी वाले स्पेशल जिनका सब्जेक्ट स्पेसिफिक में हिंदी सब्जेक्ट है तो उनको लिए भी क्लासेस दी जा रही हैं। मैथ्स में जिनका इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स है, ध्यान से सुनिएगा, इलेवन ट्वेल्थ में जिसका मैथ्स है वो बच्चे तैयारी करना चाहते हो, वो भी हमारे उसमें कोर्स अवेलेबल है, आपको कहीं भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको क्लासेस करनी है और अपना पेपर निकालना है, ठीक है। बाकी पूरा सोचने की, प्लानर बनाने की, सिलेबस कंप्लीट करवाने की पूरी जिम्मेदारी हमारे टीचर की होती है। हिंदी के लिए इलेवन ट्वेल्थ की तैयारी करना चाहते हो तो भी आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो, मतलब यहाँ पर हिंदी सब्जेक्ट की भी इलेवन ट्वेल्थ की भी आपकी क्लासेस स्टार्ट हो रही है, तो मतलब समझ रहे हो पूरी teaching wallah टीम आपकी तैयारी बहुत अच्छी करवाने वाला है। Six to eight English subject करना चाहते हो तो आप इस क्लास को आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। साइंस नाइन टेंथ, बहुत सारे बच्चे डिमांड कर रहे थे नाइन टेंथ की साइंस को कवर करने के लिए, तो आप सभी लोग देख सकते हो जनरल स्टडीज बैच के साथ में नाइन टेंथ वाला बैच भी आपका ये देखने को मिल रहा है। और आप सभी बच्चे ये सत्रह अक्टूबर से है ना, बहुत सारे बच्चे डेली पूछ रहे थे मैम क्लासेस कब से शुरू होंगी, भाई ये सत्रह अक्टूबर से आपकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी, तो आप सभी बच्चे इस बैच में जुड़ सकते हो। इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए इंग्लिश सब्जेक्ट नाइन टेंथ की तैयारी करना चाहते हो तो आप इस क्लास में जुड़ सकते हो। बॉटनी, जितने बच्चे इलेवन ट्वेल्थ की बॉटनी करना चाहते हो कंप्लीट, तो आप बच्चे ये वाला क्लास ज्वाइन कर सकते हो। जितने बच्चे इलेवन ट्वेल्थ की इंग्लिश करना चाहते हो जीएस बैच के साथ में आप ये वाला क्लास कर सकते हो। संस्कृत करना चाहते हो नाइन टेंथ की संस्कृत जनरल स्टडीज के साथ में आप इस कोर्स के साथ में ज्वाइन कर सकते हो। बॉटनी, सॉरी बॉटनी हो गया, जूलॉजी अगर पीजीटी लेवल मतलब इलेवन ट्वेल्थ लेवल अगर जूलॉजी आपका सब्जेक्ट है तो आप इस क्लास को, इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। ये सब आपकी सत्रह अक्टूबर से कुछ कुछ स्टार्ट है। अगर आप ज्योग्राफी करना चाह रहे हो तो ये भी आपका इलेवन ट्वेल्थ की ज्योग्राफी के लिए तो आप ये भी सेशन ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आप math science six to eight का ज्वाइन करना चाहते हो तो आप इसकी क्लासेस तीन अक्टूबर से स्टार्ट हो चुकी हैं, तो प्रॉपर क्लासेस आपकी चल रही हैं, ठीक है। इसके अलावा पॉलिटिकल साइंस स्पेशल ये भी क्लासेस चल रही हैं। बाकी प्राइमरी लेवल, ठीक है, प्राइमरी लेवल की इसकी भी क्लास है, प्राइमरी टीचर या फिर कह सकते हो जो 2.0 पूरा का पूरा जीएस सेक्शन या कंप्लीट बैच, इसकी भी क्लासेस आपकी तीन अक्टूबर से ही चल रही हैं, ठीक है। हिंदी स्पेशल भी आपको हमने बता दिया है। तो ये सारे के सारे कोर्सेज जा करके आप लोग देख सकते हो। अगर सिर्फ आप जीएस की तैयारी करना चाहते हो सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की, तब आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, ट्रिपल नाइन में आपको मिल जाएगा। तो कहीं ना कहीं जिन बच्चों के मन में डाउट था कि भाई आखिर हम तैयारी कैसे करें, वो भी मैंने बता दिया। या अगर हम आप, आप हमारी तैयारी करवा दो, वो भी हमने आपको बता दिया कि आप इस तरीके से आप अपनी तैयारी कर सकते हो। बाकी आपके मन में कोई डाउट हो तो वो आप लिख करके पूछ सकते हो। लेकिन हम आपको इतनी चीजें फिर से कहना चाहेंगे, इतनी सी चीजें ज्वाइन करने के बाद भाई तुमने कोर्स ले लिया, तुम्हारा चलो साइंस का था नाइन टेंथ तुम्हारा साइंस का था, या तुम्हारा सिक्स टू एट साइंस का था, या इलेवन में तुम्हारा जो भी है बॉटनी है जूलॉजी है, जो भी सब्जेक्ट है आप अपने अकॉर्डिंग देख लो। इतना करने के बाद तुम सोच रहे हो सिर्फ क्लास कर लिए मेरा हो गया, क्लास कर लिए हो गया, ऐसे नहीं होगा जब तक कि आप खुद से प्रॉपर आपको नोट्स बनाने। कुछ बच्चे कहते हैं मैम हमें प्रिंटेड नोट्स दे दो, पीडीएफ तो आपको मिलेंगी ही मिलेंगे। अच्छा साथ में बता देते ये जितने भी कोर्सेज हैं इनके साथ में आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी विद सॉल्यूशन मिलेगा, डीपीपी डेली मिलेंगी, ये सारी चीजें भी मिलेंगी। लेकिन इतना मिलने के बाद भी आप कोशिश करिए नोट्स स्वयं बनाइए, खुद से नोट्स बनाएंगे। साथ ही साथ इतना पढ़ने के बाद, एक घंटे दो घंटे करने के बाद भी सेल्फ स्टडी, ठीक है, इसके बिना किसी को सफलता नहीं मिली है, इसके बिना किसी को सफलता नहीं मिली। आप खुद जानते हो, आप इतने साल से पढ़ करके आए हो, तुम्हें भी पता है जिस क्लास जिस पेपर के लिए तुमने खुद से मेहनत करी है, भले टीचर पढ़ा रहे हो, अभी तक टीचर से ही पढ़ते आ रहे हो, तुमने जिस पेपर के लिए खुद से मेहनत की है तुमने सफलता उसी में, सबसे ज्यादा स्कोर तुमने उसी में ही किया है। ध्यान कर लो, खुद से याद कर लो, बैठ करके मनन कर लो, हमने सबसे ज्यादा स्कोर कब किया था, ठीक है। तो ये सबसे ज्यादा जरूरी है। तो आप हमारे साथ में इस तरीके से teaching wallah पर जुड़ सकते हो, ठीक है। बाकी किसी के मन में कोई डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख करके पूछ सकते हो। बाकी हमारे प्रैक्टिस करने के लिए यूट्यूब सेशन है ही, यूट्यूब पर ग्यारह बजे जो है सिक्स टू एट साइंस के लिए, और साथ ही साथ एक बजे नाइन टेंथ की प्रिपरेशन करने के लिए आप हमारे साथ यूट्यूब पर डेली जुड़ सकते हो। Thank you so much, take care, bye bye. बाकी कमेंट करके जरूर से अपने डाउट को पूछ सकते हो और इसी तरीके से बने रहिए teaching wallah पर। Thank you.